हालो गाईज, वेलकम पो टेकी आसर यूडिव चलनल और गाईज टेकी आसर अपडेट के नहे एपिसोड में आप सभी का स्वागत है किस गर्म अगरम टेक न्यूज आपको फटा फट से मैं आज की स्वीडियो में लेटेस्ट न्यूस देने वाला हूँ तो सी बात पे कर द गए वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से बने आपको बता दुए आप सुबह में एक और एक वीडियो दा लेते रेट्बी नोट 9 को लेके इंडिया में कभ लॉंच होगा ओफीचल नॉंडेट यहां पर इसकी निकल का आ चुकिये क्या कुछ आपको स प्राइस पॉइंट को इंडिया में लॉच होगा सारी कम्प्लीट डिटेल में आपको वीडियो में बताया हूँ तो अगर आप वीडियो देखने में इंटेस्टेट हो रेड़ी नोट नाइगी तो जरूर उसका लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंड में दे द साथ उसी के साथ में एक और एक प्रोड़क्ट यहां पर रियल में लॉच करने वाला है जो के एक पावर बैंक रहने वाले है और आप मेंसे बहुत साही लोग पुछते थे भाई फास्ट चार्जर वाला पावर बैंक कब लॉच होगा यह मतलब फास्ट टेकनलोजी के साथ में पावर बैंक 10,000 एमेज के साथ में लॉच करने वाला है तो कंफॉर्म हो चुका है अब प्राइस पॉइंट मुझे थोड़ी एक्स्पंसिव रह सकती है नॉर्मल पावर बैंक की कंपैर्जन में लेकिन 30 वाट का पावर बैंक आपके फोन को चार्ज करें और जब सेट नाइट ट्वीट करके बता दिया है वाई 25 वाट का जो है आपको फास चार्जिंग टेक्नलोजी यहां पर यलमी की तरफ से बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगी अब डॉटल ही यहां पर देख सकते हो तो भाई 25 वाट और बताये जा रहे कि यहां पर यह 15 मिनेट के अंदर जो आपके 0-200% 4000 इमेच की बैटरी अगर रहती है तो उसको फास चार्ज कर देगा मतलब आप सोचो यार एक टाइम ता जो हम तीन तीन घंटा यहां पर लगता था हमें फोन चार्ज करने में 10 वाट के साथ में अब 125 वाट की टेक्नलोजी जबरदस है वाई टेक्न प्रो 5G के बारे में तब सभी को बता होगा या लॉक्डाउन जीस्टी वागरा से पहले लॉंच वा था 38,000 रुबीज में आउटसेंडिंग डिवाइस था 5G है 90 हर्ट का अमोलेड है स्नैप ड्रेकन 865 वागरा कैमरा वगरा भी जबरदसते 65 वाट की फास चार्जिंग ल बिल्कुल भी मुझे भी अच्छा नहीं लगा आपको क्या लगा ये न्यूस सुनके मुझे बताना नीचे कमेंट्स में हाँ अभी तक अगर आपको टैग न्यूस पसंद आ रही है तो क्या करो यार वीडियो को लाइक नहीं करो तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो एक गुड न्यूस भी एक बैड न्यूस भी है तो चलिए स्टार्ट करते हम गुड न्यूस के साथ में के रेड्मी नोट नाइन जैसे कि मिन आपको सुबह में वीडियो में बता दिया था यहां पर यह लॉंच होने वाला है इंडिया लॉंच डेट कंफर्म हो चुछी कि प्राइड न्यूस आप बोल सकते हो शौमी की तरफ से आप सभी को पता है रेड्मी नोट 8 लॉंच होता है दसजार रुपे में आउटस्टेंडिंग डिवाइस टा ओल्डाउंडर के हिसाफ से फिर उसका प्राइस पॉंट हुआ साड़े दसजार फिर जीस्टी लगने व आपको बिल्कुल भी वो स्मार्टफोन का रेकमेंड नहीं करूंगा दिर अजार मिलाके पोको M2 प्रो के साथ में जौब वो बेटर डिवाइस है तो रेड्मी नोट 8 को आज की रेड में भूल जाओ 10,000, 11,000 तक के ठीक ता साड़े 12,000 रुपे ये इतना कैसे प्राइस प पनीवी है उतने जबर्दस प्रोड़क वन प्लस लॉंच करें सही प्राइस पॉइंट पर लेकिन इंटर्नल लीक निकल क्या यह जो वन प्लस नौड का बेस्विरेंट रहने वाले है वह स्टार्ट होगा Amazon पे 24999 के साथ में सीरियसली है अगर यह सही लीक है और 25,000 रुप प्राइस पॉइंट है नहीं है जूट लग रहे है जो भी लग रहे है जबता ना नीचे कमेंट्स में सो कैस्ट नेक्स निउस के अगर हम बात करें यह भी काफी बड़ी नियूज है यह रियल्मी की तरफ सारी यह और आपको बता दू रियल्मी के दो नए डिवाइस यहा चर्मा ने यहां पर ट्वीट करके बता दिया है और RMX2-111 करके एक मॉडल है और RMX2-112 करके एक मॉडल है और दूछीज कंफर्म हो चुकी है कि दोनों ही स्मार्टफोन 30W फास्ट चारजिंग के साथ माएंगे यहां पर आपको 5G टेक्नलोजी का यहां पर सपोर्ट जा रहा है और मतलब गैस करना जा रहा है कि यहां पर यहां पर हीयरी बीख 17 इंते पर आपको दिखने कोबूच कर दो तो यहाँ पर यहाँ पर यह लिस्ट रहा था तो मैं अलों सोचा कि आप लोग के साथ में शैर कर दूँ तो गाइस नेक्स नियुस के अगर हम बात करें तो वीवो के X50 सीरीज के बारे में आप सभी को पता होगा कुछ चाइना में लाँच हो गया था लेकिन आप इंडिया में फ्लिपकार्ड और एमेजॉन पर काफी दिन से टीजर पर जा रहा था कमिंग सून वगरा लिखा हो थ अब फाइनली ऑफिशली जो इसकी लॉंटेट इंडिया लॉंटेट कंफर्म हो चुकी है 16 जुलाई को यहाँ पर यह स्मार्टफोन इंडिया में लॉंच होने वाले है और आपको बता दू आप सभी को पता है यार मतलब अच्छा खाफी अच्छा डिवाइस रहने वाला तो उससे 300% more stability मतलब जो stable जो रहता है वीडियो वो आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर वीवा X50 सीरीज के साथ में तो गिंबल टैप का जो है आपको stability देखने को मिलेगी तो जो लोगों को जहाँ पर camera centric स्मार्टफोन चीए और definitely जो price point offline में आएगा तो थोगा over price processor वगरा को देखते वे तो वह ठीक है जिसको stabilization वगरा बहुत ही कमाल का चीए DSLR वगरा purchase नहीं करना है तो वो लोग यहाँ पर definitely check out कर सकते है वैसे 16 जुलाई के उपर इसके उपर वीडियो में बना के आपको बता दूगा value for money है लेने like है नहीं है जो भी है आपको बता दू है जो बताना नीचे comments में सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिल तो आप से सब्सक्राइब कर देना किसी वीडियो में शब तक के लिए thank you